पूर्व पीम इम्रान खान की इरिफ्टारी के बाद पाकिस्तान में हिंसा दूसरे दिन भी जा रही है पेशावर, इसलामाबाद, लाहौर, कराची और रावल पिंडी समेट कई शहरों में एक खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसास के संपर तक आगजनी और तोरफोर कर रहे है छे लोगों के मौत की खबर है इसलामाबाद में रडेलर्ट जारी कर दिया गया है फॉरन एम्मेसीज और कॉंसिलेट को ये स्टाफ को बाहर ना निकलने के सलहा दी गई है इसी बीच गिर्फतारी के बाद इमरान का पहला फोटो सामने आया है ये शोचल मीडिया पर वारल है पीटी आई कायल करताओं ने मंगलवार देरा त्रावल पिंडी के आर्मी एंकोर्टर में तोरफोर की लाहोर में गवर्णर हाउस और आर्मी कमांडर का गहल जला दिया कई फॉजी असरों के हरा हमले हुए पाकिस्तानी अफ़ार दे डॉन के मुताबिक हिंसा को देख्ट हुए पूरे पाकिस्तान में इंटेनेट बंद कर दिया गया है सभी स्कूल और कॉलेस दो दिन के लिए पंद कर दिये गए है एहम शेरों में पैरा मिलिटरी फोर्स रेंजर्स की तनाती कर दी गई है इसके बाद 22 किलोमेटर दूर रावल पिंडी में एनेबी के हेड़कोर्टर में शिफ्ट किया गया था इसलामाबाद हाई कोट ने मंगल बारात 11 बजे इमरान की गिर्फतारी को सही लेगिन तरीके को गलट धहराया खान को इसलामाबाद पुलिस हेड़कोर्टर लाया जाएगा यह एनेबी के स्पेशल जस्माई करेंगी जांच एजनसी 14 दिन का फिजिकल रिमार मांगेगी पाकिस्दान सरकार ने कहा इमरान की जान को खतरा हो सकता है इसलिए उन्हें किसी अदालत में पेश करने के लिए फिलहाल नहीं ले जाये जाएगा फिलहाल के इतना ही कर फिर हाईजर होंगे एक और बड़ी ख़बर के साथ तब तक लिए बने रहे हमारे साथ और दिखते रहे ना भालत टुड़े नमसकार